लग्जरी लाइफ, रुपया पैसा कौन नहीं चाहता? हर व्यक्ति चाहता है कि उसकी ज़िंदगी में सारे सुख हों, लेकिन ये ऐसे ही नहीं मिल जाते। इसे प्राप्त करने के लिए एक स्ट्रांग जन्म कुंडली की जरूरत पड़ती है जो विधाता ऊपर से बना के देता है। लेकिन जन्म कुंडली तो अपने हाथ में नहीं है, लेकिन कर्म कुंडली अपने हाथ में है, यानी कि जो ग्रह कुंडली के खराब हैं उनका उपाय करके आप अपने जीवन के दुखों को कम कर सकते हैं। मित्रों, आज हम चर्चा करेंगे शुक्र ग्रह के बारे में, क्योंकि बुध और बृहस्पति ग्रह के बारे में हम चर्चा पिछली वीडियो में कर चुके हैं। आप उनके उपाय उन वीडियो में जाकर देख सकते हैं। लेकिन आज चर्चा है शुक्र ग्रह के, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। पति पत्नी का आपसी संबंध हो, उनके वैवाहिक जीवन का सुख हो, या उनकी शादी होने में कोई बाधा आ रही हो, ये सब शुक्र है। इसी के साथ साथ शरीर के अंदर कोई ऐसा रोग जो लंबे समय से हमें दवाइयाँ खिलवाए चला चला जा रहा है, लेकिन रोग खत्म नहीं हो रहा, ये भी शुक्र है। और ये खराब शुक्र है, क्योंकि शुक्र मेडिसिन है, तो मेडिसिन का काम है रोग खत्म करना। लेकिन अगर मेडिसिन आपके काम नहीं आ रही, आपके शरीर में रोग इतने ज़्यादा हैं या फिर ऐसे रोग हैं जिन पर दवाई असर नहीं कर रही, तो शुक्र कमज़ोर है या खराब स्थिति में है। जिनको डायबिटीज़ हो जाती है वो ज़िंदगी भर दवाइयाँ खाते हैं, ये खराब शुक्र के कारण होती है। दोस्तों, शुक्र ग्रह की खराबी इस बात से भी महसूस की जा सकती है कि आपका जो पाँव का अंगूठा है उसमें आपको दिक्कत हो, उसमें कोई रोग हो, उसमें कोई समस्या हो, तो भी आपका शुक्र खराब है। और आप चाहकर भी अपने जीवन साथी की रेस्पेक्ट ना कर पा रही हो, सोचते बहुत हो मैं अपने जीवन साथी को बहुत रेस्पेक्ट दूंगा या दूंगी, उसके बावजूद भी आप अपने जीवन साथी पर कुछ ना कुछ पॉइंट, कुछ ना कुछ बात ऐसी मार देते हैं, ऐसी कर देते हैं कि सामने वाला बहुत ज़्यादा झुंझला जाता है। तो आपका शुक्र कहीं ना कहीं खराब हो रखा है। आपके अंदर बहुत प्रेम है लेकिन सामने दिखा नहीं पा रहे हैं और सामने वाला उसको महसूस भी नहीं कर पा रहा है, तो आपका शुक्र कहीं ना कहीं खराब है। दोस्तों, बहुत मेहनत करने के बाद में, बहुत परिश्रम करने के बाद भी अपनी मंजिल को अगर आप नहीं पा पा रहे हो तो भी शुक्र खराब है। और उसका प्रमाण इस बात से है कि शुक्र ग्रह यानी कि शुक्राचार्य दैत्य गुरु माने गए हैं। अब ये जो राक्षसों के गुरु शुक्राचार्य जी हैं, इनकी भूमिका राक्षसों के जीवन में क्या थी? एक ही पिता की दो संतान, राक्षस और देवता। लेकिन देवताओं को तो सुख मिल गया, स्वर्ग मिल गया, सारे सुख भोग मिल गए, लेकिन राक्षस उनके लिए तरसते रहे और उन्हें प्राप्त करने के लिए उन्होंने युद्ध किए, देवताओं के साथ युद्ध किए और इन युद्धों को कराने के पीछे योगदान रहा दैत्य गुरु शुक्राचार्य जी का। उन्होंने राक्षसों को हमेशा पुश किया और कहा कि अपने हक के लिए लड़ो, ये वाली तपस्या करो, ये वाली पूजा करो। उनका रास्ता प्रशस्त करते गए, उनका रास्ता बताते गए और वह राक्षस शुक्राचार्य जी की मदद से, उनके ज्ञान की मदद से अपने कुछ समय के लिए ही सही, लेकिन उन्होंने अपने हक को प्राप्त किया। अब बात यह आती है कि शुक्र का काम क्या है। शुक्र का काम है आपके जीवन में भौतिक सुखों को देने के साथ-साथ उन भौतिक सुखों को बनाए रखना, कि भौतिक सुख आपके जीवन से कम ना हो जाएं, दिन पे दिन आपके भौतिक सुख बढ़ने लगें और उनमें कोई कमी ना आए, उनमें कोई गिरावट ना आए। ये शुक्र ग्रह का काम है। यदि आपकी ज़िंदगी के अंदर सुख आते हैं और चले जाते हैं, यानी कि ज़िंदगी के अंदर एक ग्राफ चल रहा है कि दुख लंबे समय तक टिके हुए हैं और सुख थोड़े समय के लिए, तो शुक्र को ठीक करना आपके लिए बेहद ज़रूरी है। शरीर में रोग पनप रहे हैं, दवाइयाँ चल रही हैं, ठीक नहीं हो पा रहे हैं, शुक्र को ठीक करिए। पैर का अंगूठा बताया था, उसमें कोई खराबी है, शुक्र ग्रह को ठीक करिए। दोस्तों, शरीर के ऊपरी तौर पे कहीं कोई चर्म रोग है आपको, शुक्र की खराबी है, शुक्र ग्रह को ठीक कीजिए। पति पत्नी के आपसी संबंध यदि मधुर नहीं है तो शुक्र ग्रह को ठीक कीजिए। इसी के साथ साथ यदि आपके परिवार में किसी की दो शादियां हो रखी हैं तो भी आपको शुक्र ठीक करना ज़रूरी है। मित्रों, यदि आपके जीवन साथी को बार-बार शारीरिक तौर पे कोई कष्ट आ रहा है तो भी आपको शुक्र को ठीक करना बेहद ज़रूरी है। और अपने जीवन में सुख भोग आराम प्राप्त करने के लिए, लग्जरी जीवन प्राप्त करने के लिए भी आपको शुक्र को ठीक करना बेहद ज़रूरी है। शुक्र यहाँ तक सीमित नहीं है, शुक्र बहुत आगे तक है। शुक्र क्या है? ज़मीन। और ज़मीन को आप देखो, ज़मीन के अंदर आप जो डालते हो वो आपको उसे वापसी कर देती है। यानी कि ज़मीन के अंदर अगर आपने एक छोटा सा बीज डाला तो उसका पेड़ बन, पौधा बना के पेड़ बना देगी और उस पेड़ पर अनेकों फल आएंगे। तो शुक्र भी वही है कि जब आप थोड़ा सा शुक्र पर काम करेंगे तो शुक्र आपकी ज़िंदगी को खुशियों से भर देगा। ऐसा ग्रह है ये। अब इसे ठीक करने के बहुत सारे उपचार हैं और आप लोगों में से बहुत सारे लोगों ने बहुत सारे उपचार किए भी होंगे, लेकिन यहाँ पर मैं दो उपाय बताऊंगा। पहला उपाय बहुत ज़रूरी होगा, जब उस उपाय को आप ना कर सकें तब आपको दूसरे उपाय की तरफ जाना है। दोनों उपाय करेंगे अच्छी बात है, लेकिन पहला उपाय बहुत ज़रूरी है। शुक्र ग्रह को ठीक करने के लिए आप चाहे कोई रत्न पहनिए, चाहे आप जो मर्जी करिए, वो कुंडली दिखाने के बाद कुंडली की सलाह पर आता है। और इसके अलावा क्या उपाय करने हैं, सबके लिए अलग-अलग उपाय होते हैं, कुंडली विश्लेषण पे ये बात चली जाती है। लेकिन एक ऐसा उपाय जिसे कोई भी कर सकता है, जिसकी कुंडली हो वो भी, जिसकी कुंडली ना हो वह भी कर सकता है। शुक्र अच्छे हो तब भी कर सकते हो, खराब हो तब भी कर सकते हो, कमजोर हो तब भी कर सकते हो, और किसी भी प्रकार से शुक्र ग्रह की परेशानी आ रही है तब भी कर सकते हो। करना क्या है? बहुत ही आसान उपाय, बहुत ही सस्ता उपाय। आपको पंचामृत तैयार करना है। ये पंचामृत क्या है? दही, दूध, कच्चा दूध, गर्म किया हुआ नहीं, दही, गाय का दूध, देसी घी, शहद और शक्कर यानी कि बूरा, इन पांचों चीजों को एक जगह मिलाना और उसके द्वारा बनने वाला जो पदार्थ है उसको पंचामृत कहा जाता है। जो उसमें पांच चीजों को जो मिला दिया है ये अमृत बन गई पांचों चीजें मिलकर के। और आप सोचो, ये जो पंचामृत यानी कि पांच चीजों से बना अमृत है, इस अमृत के लिए कितने युद्ध हुए, कितना कितना झगड़ा हुआ देवता और राक्षसों के बीच में। और शुक्राचार्य जी ने ही राक्षसों के लिए को पुश किया कि जाओ अपने हक के लिए, अपने अमृत के लिए लड़ो। दोस्तों, ये पंचामृत जो तैयार होगा, ये अमृत जो तैयार होगा, इस पंचामृत के अंदर आप देखो जो दही है और जो देसी घी है ये शुक्र की वस्तु है, जो दूध है ये चंद्रमा की वस्तु है, इसके अंदर जो शक्कर है और साथ ही साथ शहद है ये मंगल की वस्तु है। यानी कि तीन ग्रहों का मेल है इसमें, चंद्र, शुक्र, मंगल। शुक्र को स्त्री कहा गया है, मंगल को पुरुष कहा गया है। यानी कि एक स्त्री में पुरुष का बल आ जाए, पराक्रम आ जाए, या एक स्त्री को एक पुरुष का साथ मिल जाए तो वो बलवान हो जाती है, बलवती हो जाती है। और चंद्रमा यानी कि उसमें एक माँ के संस्कार आ जाएं तो वह स्त्री सब प्रकार से गुण युक्त हो जाती है। ये पंचामृत जिसको खाने से शरीर की पुष्टि होती है, शरीर पुष्ट होता है, शरीर में ताकत आती है, और शरीर में ताकत आती है तो रोग नहीं रहते। अब इस पंचामृत का क्या करना है, ये मत सोचना कि इसे खाना है। अगर आप खाना चाहते हो खाइए, बहुत अच्छी चीज़ है, लेकिन इस पंचामृत को लेकर के आप आपको शिव मंदिर जाना है और भगवान भोलेनाथ की शिवलिंग पर यह पंचामृत चढ़ा करके शिवलिंग को रगड़ रगड़ के पंचामृत का लेप करना है आपको। कब? शुक्रवार के दिन। अब शिवलिंग पर ही यह क्यों करना है वो समझ लीजिए। शुक्राचार्य जी किसी भी चीज से संतुष्ट नहीं हो सकते, किसी भी व्यक्ति से संतुष्ट नहीं हुए, किसी से संतुष्ट नहीं हुए, क्योंकि वह स्वयं गुरु हैं। तो गुरु अपने से किसी बड़े से जो उनसे भी ज्यादा बड़ा स्थान रखता हो उसी से संतुष्ट हो सकता है। तो भगवान शिव शुक्राचार्य जी के वह देव हैं, इष्ट देव।
भगवान शिव की कृपा शुक्राचार्य जी पर असीम है और भगवान शिव की शरण में गए हुए व्यक्ति को शुक्र ग्रह शुभ फल प्रदान करते हैं। तो जब पंचामृत आप भगवान शिव की शिवलिंग पर चढ़ाएंगे प्रत्येक शुक्रवार को, आपका शुक्र स्ट्रांग होना शुरू हो जाएगा, बुरा है तो भला होना शुरू हो जाएगा और आपको हर प्रकार के लाभ मिलने शुरू हो जाएंगे। मित्रों, कोई भी उपाय दो चार दिन में फल नहीं देता, लंबे समय तक करना होता है। एक लंबे समय तक आप इस पंचामृत को भगवान भोलेनाथ के शिवलिंग पर चढ़ाते चले जाइए और आप अपने जीवन के अंदर देखना कि जो कष्ट थे वो कम हुए या नहीं हुए। दोस्तों, यहीं पर मैं आपको बता देता हूं कि यदि आप कोई सवाल करना चाहते हैं और चाहते हैं कि दो, दूसरे लोगों तक ये बात पहुंचे और कोई ऐसी जानकारी आपको मिले जो आप प्राप्त करना चाहते हैं तो कमेंट में लिखिएगा, उस पर वीडियो ज़रूर बनाऊंगा। यदि मुझे लगा कि ये बहुत ज़रूरी आवश्यक बात है, लोगों तक पहुंचनी चाहिए, तो उस पर वीडियो बनाऊंगा। इसी के साथ साथ दूसरा उपाय, जो लोग मंदिर नहीं जा सकते उन लोगों के लिए शुक्र को ठीक करने का दूसरा उपाय है, एक मुल्तानी मिट्टी नाम की एक मिट्टी आती है, इसको मुल्तानी मिट्टी कहते हैं। ये आपको ऑनलाइन भी मिल जाएगी, ऑफलाइन भी मिल जाएगी। इसे आपको लेना है और उस मुल्तानी मिट्टी का शुक्रवार को अपने पूरे शरीर पर लेप करके पांच मिनट के लिए छोड़ दीजिए और फिर स्नान करिए। ये आप करके तो देखिए, आपका शुक्र सुधरना शुरू हो जाएगा। दोनों उपाय कर सकते हो, जो मंदिर नहीं जा सकते उनको ये उपाय जरूर करना है, और जो मंदिर जा सकते हैं उनका तो कहना ही किया, उनका तो जीवन ही धन्य हो जाएगा उस उपाय को करने के बाद। मित्रों, अधिक समय ना लेते हुए, चूंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, उपाय आप समझ चुके हैं, वीडियो को यहाँ तक देखा है तो भगवान भोलेनाथ की कृपा प्राप्त करने के लिए ओम नमः शिवाय हर हर महादेव कमेंट में जाके जरूर लिखिएगा। और आपका कोई सुझाव हो या आप कोई सवाल करना चाहते हैं तो लिखिएगा, ज़रूर उस बारे में बात होगी। और संडे के दिन जो वीडियो आएगी वो आपके सवालों के जवाबों पर ही होगी, इसलिए चैनल के साथ जुड़े रहिएगा और देखते रहिएगा कि संडे को कहीं आने वाली वीडियो में आपका सवाल का जवाब तो नहीं है। मिलते हैं नई वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव।